सबसे पहले सुभी में आपके स्पास आना चाहूंगा सवाल यह है कि ऐसा इतिहास जो तत्थीन है आधारीन है यो पढ़ाया जाता रहा और किसने इसकी साजिश रची जी जी दीपक जी देखिए मैं हमेशा बोलती हूँ आप कोई भी कंट्री उठा कर देख लीजे हर कंट्री का ये इतिहास होता है कि जो भी आकरांता या इन्वेडर्स ने उन कंट्री में कभी किसी तरह का आकरमण किया होता है और जब भी वो देश आजाद होता है सबसे पहले वो इतिहास उठा के फेका जाता है उन लोगों का नाम भी लेना पराद होता है जर्मनी में हिटलर का आप नाम भी ले दें तो पुलिस उठाकर लेकर चली जाती है लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे देश में इतने सालों तक ये हुआ कि जिन लोगों ने हमारे उपर अत्याचार किया हमारे उपर आकरमण कि हमारा इतिहास शास्तर संस्कृति को बरबाद किया उन्हें नहीं सिर्फ ग्लोरिफाई किया जाता है बलकि वली बना के पूजा जाता है अभी हम जिस टॉपिक पर डिबेट कर रहे हैं कि औरंग जेब ने मंदिर बनवाए मैं ये पुछना चाहती हूँ क्या ये वही औरंग जेब क्रिशन जनभूमी पे विनाश करने वाला औरंग जेब गुरुतेक बहादुर का सरकलम करवाने वाला औरंग जेब छोटे छोटे बच्चों की गर्दने काटके उनके सर से माला बनाके उनकी माला उन बच्चों की माओं के गले में डालने वाला औरंग जेब ये उन ना बेवकूफ है, ना कमजोर है, सिर्फ बहुत टाइम तक हम लोगों को इग्नॉरेंट रखा गया है, उसके अब आइप साचुरेशन पॉइंट आ गया है, वो इग्नॉरेंट की डेट भी अब एक्सपायर हो चुकी है भाई साब, अब आप कोई भी लॉजिक दीजे, किसी